तो गाइस नया लैपटॉप आपको लेना है, आपने चूज किया एक डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम वाला लैपटॉप क्योंकि कीमत उसकी बहुत ज़्यादा सही होती है। और यहाँ पे विंडोज़ को कैसे इंस्टॉल करते हैं, चाहे वो Windows 10 हो 11 हो, दोनों आप लोग को मैं दिखाऊंगा कैसे आप लोग को डाउनलोड करके इंस्टॉल करना एंड कैसे आप लोग इसको एक्टिवेट कर सकते हो वो भी बताऊंगा। फ्री वाला मेथड नहीं दोस्तों, ये जेन्युइन मेथड मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। लास्ट तक देखो, फुल डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। क्या दिक्कतें आती है while you are installing Windows on a DOS machine, वो भी आप लोगों को इस वीडियो के अंदर क्लियर मैं कर दूंगा, तो लास्ट तक देखो। चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. अगर ये वीडियो को पसंद आया तब जाके लाइक प्रेस कर सकते हो, वीडियो देख लो, और उसके बाद जो है चैनल का कंटेंट भी और देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए हमें देखते हैं क्या क्या हमें चीजें पहले चाहिए होगी। नंबर वन चीज जो है, यहाँ पे आपको एक पेन ड्राइव चाहिए होगी। Pen drive at least sixteen GB हो तो अच्छी है, एट जीबी में भी काम चल जाएगा, no doubt about that, but sixteen GB is more preferred, वो आप ले लो एक। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है, आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है RUFUS. RUFUS एक छोटा सा सॉफ्टवेयर है, जैसे कि आप लोगों को एक लिंक मिल जाएगा नीचे, ऐसे आप लोगों को डाउनलोड करना है, जैसे आप लोगों को स्क्रीन में दिखाई दे रहा है, सिर्फ डाउनलोड करो, इसको इंस्टॉल कर लो, बस हो गया काम। नेक्स्ट आप लोग को यहाँ पे तीसरी चीज चाहिए होगी एक आईएसओ, जो कि Windows 10 और Windows 11 की है। तो ये सारी चीजें कैसे डाउनलोड करते हैं, चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे देखते हैं। तो Windows 10 को डाउनलोड करने यहाँ पे गूगल पे टाइप कीजिए Windows 10 आईएसओ डाउनलोड 64, तो फर्स्ट लिंक आप लोग को माइक्रोसॉफ्ट का ही मिल जाएगा और यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ साथ आपको यहाँ पे ऐसा कुछ पेज देखने को मिलेगा जहाँ पे कुछ भी आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। करना क्या है, राइट क्लिक करो, यहाँ पे इंस्पेक्ट एलिमेंट के अंदर जाओ और यहाँ पे जाने के बाद ऊपर में एक आप लोग को ऐसा टोगल डिवाइस टूल बार का ऑप्शन मिलेगा, कंट्रोल शिफ्ट एम से भी जा सकते हो और ऐसा कुछ ऑप्शन आ जाएगा। ऊपर में आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा है बहुत सारी ऑप्शन, जैसे कि यहाँ पे आईफोन है और यहाँ पे आप लोग को जो है नो थ्रॉटलिंग वगैरह कुछ कुछ है। तो आपको जो है यहाँ से आप लोग को डिवाइस चूज करना है, आप लोग को क्या चाहिए। जैसे कि यहाँ पे बहुत सारी डिवाइस है, जैसे कि यहाँ पे आईफोन एक्स में सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के साथ साथ आपको एक बार जो है रीस्टार्ट करना होगा, मतलब रिफ्रेश कर देना है इस पेज को, और यहाँ पे आ जाएगा आपके पास एडिशन। तो यहाँ पे एडिशन को आप चूज कर लो कौन सा चाहिए, जैसे Windows 10 चाहिए, कंफर्म कर दो। कंफर्म करने के साथ साथ यहाँ पर आपको पूछेगा कि और क्या आपको चाहिए, कौन से लैंग्वेज में चाहिए, लैंग्वेज सिलेक्ट करो, कंफर्म कर दो। कंफर्म करने के साथ साथ यहाँ पे वैलिडेट होगा और यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएगा 64 बिट डाउनलोड करना है, तो यहाँ पे क्लिक करो, डायरेक्टली आपको आईएसओ मिल जाएगा और साइज आने पर डाउनलोड कर सकते हो स्टार्ट। तो इस तरीके से Windows 10 को आप लोग डाउनलोड इजीली कर सकते हो। तो देखो यार, Windows 11 को डाउनलोड करने के लिए भी एक अलग सा प्रोसेस है, जैसे कि आप लोग को एक जो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है उससे लॉग इन कर लेना होगा, या फिर इनसाइडर प्रीव्यू जो है उसको साइन अप कर लेना है। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ साथ साइड में आप लोग को सारी चीजें देखने को मिलेगी, वहां पे आईएसओ का बटन है, सिलेक्ट करना है और उसके बाद आप लोगों को इनसाइडर प्रीव्यू जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप लोगों को बीटा और डेवलपर दोनों चैनल मिल जाएगा, आप कहीं से भी कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे ज़्यादा मैं प्रीफर करता हूँ कि आप अभी Windows 10 पे ही स्टेबल बैठे रहो, जब स्टेबल बिल्ड आएगा ऑटोमेटिकली आप लोग को अपडेट मिल जाएगा, तो Windows 10 से आप लोग उसको अपग्रेड कर सकते हो। बट अगर नहीं चाहते हो, आपको Windows 11 चाहिए तो आप डेवलपर प्रीव्यू या फिर बीटा प्रीव्यू आपके प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आप डाउनलोड कर सकते हो। और सेम प्रोसेस होगा Windows 10 Windows 11 दोनों को जैसे मैं RUFUS सॉफ्टवेयर के अंदर इंस्टॉल करूंगा इन ए पेन ड्राइव। वैसी सेम प्रोसेस आप लोगों को Windows 11 में भी फॉलो करनी है, तो यही चीज़ था। तो चलिए अभी RUFUS को डायरेक्टली खोलते हैं और यहाँ पे इस आईएसओ को जो है माउंट करते हैं उसके अंदर और एक बूटेबल यूएसबी बना लेते हैं। तो नेक्स्ट जो है RUFUS सॉफ्टवेयर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। पेन ड्राइव जो है एक सिक्सटीन जीबी की आप लगा लो, जो भी फाइल है वो डिलीट हो जाएगा, मेक श्योर करना बैकअप करना। और उसके बाद यहाँ पे बूट सिलेक्शन में जाके आप लोगों को डिस्क और आईएसओ इमेज सिलेक्ट करना है। उसके बाद सिलेक्ट ऑप्शन में जाओ, जहाँ पे डाउनलोड किया है उस फाइल को सिलेक्ट कर लो। और यहाँ पे जो पार्टीशन वगैरह है जीपीटी रखने दो और यहाँ पे यूईएफआई नॉन सीएसएम जैसा सिलेक्ट था वैसा ही रहने दो। और यहाँ पे कुछ भी आप लोगों को करना नहीं है, सिर्फ जो स्टार्ट बटन है नीचे वहाँ पे क्लिक करना है। मेक श्योर करना जितने भी फाइल्स है वो फॉर्मेट हो जाएगी, तो पहले कॉपी कर लेना या फिर डिलीट कर लेना, कुछ भी करो, या नहीं चाहिए तो फॉर्मेट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ओके में प्रेस करो तो थोड़ा टाइम लेगा, ये जो है पार्टीशन वगैरह ऑटोमेटिकली क्रिएट करेगा और जितने भी यहाँ पे आईएसओ फाइल की डेटा है एक बूटेबल पेन ड्राइव में ये कन्वर्ट करके दे देगा। थोड़ा टाइम लगेगा, वेट करो, थोड़ा टाइम में ये हो जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे रेडी का कमांड आएगा, ओके प्रेस करना और आपका नेक्स्ट प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। हमारा जो बूटेबल यूएसबी है रेडी है। अभी एक सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है, क्योंकि देखो यार मैं जो लैपटॉप यूज करने वाला हूँ यहाँ पे I three eleven का लेनोवो आइडियापैड स्लिम थ्री, तो यहाँ पर मैं इंस्टॉल करूंगा। इसके अंदर डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो यहाँ पे विंडोज इंस्टॉल करना होगा। बट यहाँ पे एसएसडी है, एसएसडी के लिए एक सॉफ्टवेयर ड्राइवर चाहिए होता है, जिसके अलावा जो है यहाँ पे अगर आप लोग इंस्टॉल करने की कोशिश करते हो तो ऐसा कुछ एरर आप लोग को मिलेगा। तो पहले उस चीज को जो है कैसे सॉल्व करते हैं वो देख लेते हैं। यहाँ पे एक लिंक है जो कि आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे जाके आप जो है एसएसडी के लिए ड्राइवर जो है डाउनलोड कर लीजिए। उसको जो है कुछ करना नहीं है, आप डाउनलोड कर लोगे और उसके बाद उसको एक्सट्रैक्ट करना एक फोल्डर के अंदर रखो और उस फोल्डर को आप जो है जहां पे आपने बूटेबल यूएसबी बनाया उसके अंदर जो है सिर्फ उस फोल्डर को कॉपी कर दो। कुछ भी नाम रख सकते हो फोल्डर का, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो वो चीज़ आपने कर ली। तो अभी बात आती है लैपटॉप पे। तो चलिए लैपटॉप में देखते हैं अभी उसको कैसे विंडोज़ को इंस्टॉल हम लोग करेंगे। तो लैपटॉप कोई भी मैन्युफैक्चरर की हो सकती है, एचपी, डेल या फिर कुछ भी। मेरे पास है लेनोवो की, तो लेनोवो में यहाँ पे फर्स्ट मुझे जाना होगा बूट मेनू के अंदर। पावर बटन प्रेस करते ही मैं यहाँ पे एफ टू बटन प्रेस करूंगा और साथ ही साथ यहाँ पे सिक्योरिटी ऑप्शन में जाके मुझे यहाँ पे फर्स्ट चीज करना है कि डिसेबल करना है सिक्योर बूट को। अगर सिक्योर बूट एनाबल्ड होगा तो यहाँ पे बूट ही नहीं होगा आपका ड्राइव, तो उसमें दिक्कत आ सकती है। तो फर्स्ट उसको एनाबल करके एफ टेन प्रेस करके आप जो है सेव करके एग्जिट कर दो। तो आपने जो है सॉफ्टवेयर को कॉपी कर लिया पेन ड्राइव के अंदर। अभी जो है आपको विंडोज को इंस्टॉल करना है और आपने सिक्योर बूट को भी डिसेबल कर दिया। अभी करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ उस पेन ड्राइव को प्लग इन करो आपके यूएसबी पोर्ट के अंदर और जो पावर बटन है उसको ऑन करो। ऑन करने के साथ साथ जो है विंडोज यहाँ पे लोड होगा और यहाँ पे विंडोज को लोड होते ही आप लोग को यहाँ पे चूज करना है कौन सा वर्जन आपको इंस्टॉल करना है। मैं प्रो चाहिए या फिर होम चाहिए, ये कुछ आप खुद सिलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे प्रो सिलेक्ट करता हूँ मेरे केस में। और यहाँ पे एक्टिवेशन की मांगेगा तो यहाँ पे I don't have an activation key पे क्लिक करो।
और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करो और वहाँ पे आप लोगों को मैनुअल और ऑटोमेटिक का ऑप्शन आ जाएगा। मैनुअल सिलेक्ट करना है। अभी आपको दिक्कत क्या आएगा, यहाँ पे आपको कोई भी जो है ड्राइव ही देखने को नहीं मिलेगा, ड्राइव मिसिंग का एरर आएगा, but this can be solve. इसीलिए हम लोगों ने एसएसडी का सॉफ्टवेयर जो उसको कॉपी किया था, इसको हम लोग यहाँ पे ड्राइवर को इंस्टॉल करेंगे। ये करने के लिए हम लोग को नीचे जो है लोड ड्राइवर का ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप ब्राउज कीजिए कौन से फोल्डर में था और उस जिप फाइल को जो है सिलेक्ट करके ओके प्रेस कीजिए, वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होगा, थोड़ा टाइम लेगा और जो है आपके सामने जो आपका ड्राइव आ जाएगा जो पहले मिसिंग दिखा रहा था।
तो यहाँ पे ऐसे अनअलोकेटेड स्पेस होगा तो उसको सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको न्यू बटन है क्लिक करना है, वहाँ पे साइज सिलेक्ट करके ओके प्रेस करो। फिर आपको यहाँ पे पार्टीशन दिखाई देगा, सबसे प्राइमरी पार्टीशन जो है वो सिलेक्ट करना है, जैसे कि यहाँ पे पार्टीशन थ्री है और नेक्स्ट पे प्रेस कर देना है।
और साथ ही साथ आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली जो है विंडोज़ को इंस्टॉल कर पाओगे, चाहे Windows 10 आपने यूएसबी में बूट किया था या फिर Windows 11 जो भी आपने बूट किया था वो आप लोग यहाँ पे इंस्टॉल कर पाओगे। तो थोड़ा टाइम लेगा और उसके बाद आपकी जो विंडोज़ रेडी हो जाएगी, एक रीस्टार्ट होगा और आप जो है विंडोज़ को यूज़ कर पाओगे। विंडोज़ इंस्टॉलेशन होने के बाद यहाँ पे सेटअप मांगेगा कि क्या क्या आप लोग को यहाँ पे फंक्शंस वगैरह चाहिए, ये सारे सेटअप आप अकॉर्डिंग टू your preference आप खुद कर सकोगे। तो ये करने के बाद आप लोग यहाँ पे काम फर्स्ट चीज़ जो करना है, यहाँ पे विंडोज़ को फिर से अपडेट करो। दूसरी चीज़ जो है यहाँ पे जितने भी ड्राइवर्स है, जैसे कि लेनोवो का ये लैपटॉप है, मैं यहाँ पे लेनोवो का जो मॉडल नंबर है ये एंटर करूंगा। करने के साथ साथ यहाँ पे जितने भी ड्राइवर्स आपको मैनुअली एक एक करके डाउनलोड करना है और इसको इंस्टॉल करना है। फर्स्ट चीज जो है यहाँ पे ड्राइवर्स के अंदर वो है बायोस इंस्टॉल करना। बायोस को इंस्टॉल एकदम मस्ट है, वो पहले कर लो और उसके बाद जितने भी सॉफ्टवेयर से एक रीस्टार्ट के बाद वो सारे करो। बायोस अपडेट करते वक्त एक चीज ध्यान रखना कि आपका लैपटॉप जो है कनेक्टेड होना चाहिए विथ पावर अडाप्टर, जो कि एसी अडाप्टर आपको मिलती है, उसको लगाते हुए ये चीज करना। और मेक श्योर करना कि आपकी बैटरी जो है चार्ज हो, क्योंकि ये अगर बंद हो जाता है ना तो आपकी बायोस खराब हो सकती है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो बायोस को अपडेट करो और उसके बाद सारे जो ड्राइवर्स है एक एक करके इंस्टॉल करो, सारे आपकी फंक्शनैलिटी जो है अच्छी तरीके से काम करने लगेगी। तो इसी तरीके से जो है डॉस को हम लोग जो है विंडोज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। और अभी बात आती है एक्टिवेशन की, तो चलिए एक्टिवेशन प्रोसेस देख लेते हैं। एक्टिवेशन करने के लिए आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली जो है राइट क्लिक करो डेस्कटॉप के अंदर, थीम्स के पैनल में जाओ, वहाँ पे एक्टिवेशन आ जाएगा, या फिर चेंज प्रोडक्ट की का ऑप्शन जो है आपको सेटिंग्स के अंदर मिलेगा, वहाँ पे जाओ और ये प्रोडक्ट की आप लोग वहाँ पे डाल सकते हो। तो प्रोडक्ट की की बात करती है तो ये कहाँ से लोगे, तो प्रोडक्ट की आपको जो है डायरेक्टली मिल जाएगा। यहाँ पे जो है प्रोडक्ट की नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर मिल जाएगा, यहाँ पे महालक्ष्मी इन्फो सिस्टम से आप लोग जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हो। प्राइस कितना होगा आप खुद पूछ सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को एक डिजिटल लाइसेंस मिल जाएगा, कोई भी फेक नहीं, ऑफिशियली आप लोग विंडोज को एक्टिवेट कर पाओगे। तो नीचे उनका नंबर है और उनका एड्रेस भी आप फिजिकली जाके भी विजिट कर सकते हो। अगर आपको कोई भी विंडोज़ वगैरह को एक्टिवेशन वगैरह करवाना है तो वो आसानी से कर देंगे। प्राइस जो है वेरी करते रहता है तो प्राइस बता नहीं सकते। प्राइस के लिए आप लोग नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर से बात कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप में भी बात कर सकते हैं, वो आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, सारे डाउट्स क्लियर हो गए, क्या क्या चीज़ें जो है दिक्कत आ सकती है if you are buying a DOS laptop, how to install Windows 10 और Windows 11 on a laptop in 2021, ये सारी चीज़ें क्लियर आउट कर दिया है मैंने। तो अगर कोई डाउट है, क्वेरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से टाइप करना, हर एक बंदे को रिप्लाई देता हूँ, ये चीज़ ध्यान रखना। तो I hope ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब करो यार, ऐसे मज़ेदार कंटेंट मैं डालता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye.